नमस्कार दोस्तों, Bharat Ek Soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, इस वक्त बुलडोजर को लेकर uttar pradesh में वार पलटवार काफी तेज होता दिखाई दे रहा है। एक तरफ से akhilesh yadav हमला कर रहे हैं तो दूसरी तरफ से योगी आदित्यनाथ। दोस्तों, अभी तक यूपी की राजनीति में देखा जाता था कि akhilesh yadav और केशव प्रसाद मौर्य के बीच वार पलटवार देखने को मिलता था, लेकिन अब पिछले कुछ दिनों से देखें तो akhilesh yadav और योगी आदित्यनाथ के बीच जुबानी जंग खूब देखने को मिल रही है। अब दोस्तों, दोनों के बीच बुलडोजर को लेकर तू तू मैं मैं चल रही है। akhilesh yadav ने बीजेपी और योगी आदित्यनाथ को लेकर जो बयान जारी किया है उसमें एक नहीं बल्कि कई आरोप लगा दिए हैं। दोनों की तरफ से क्या कुछ कहा जा रहा है ये सब हम आपको सुनवाएंगे और बताएंगे। हाल ही में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर नीति को लेकर बेहद ही सख्त टिप्पणी की थी। एक तरह से सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर की कार्रवाई पर सवाल उठा दिए थे। इसके बाद से akhilesh yadav ने ट्वीट करके सरकार को इशारों इशारों में घेरने की कोशिश की थी। akhilesh yadav ने ट्वीट किया था, अन्याय के बुलडोजर से बड़ा होता है न्याय का तराजू। दोस्तों, इसके बाद akhilesh yadav ने और भी ज्यादा मुखर तरीके से बुलडोजर को लेकर सरकार पर वो फायर होते हुए दिखाई दिए और इस बार akhilesh yadav ने गोरखपुर का नाम भी अपने बयान में ले लिया। दोस्तों, akhilesh yadav ने दावा किया कि यूपी के अगले विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की हार तय है और सपा की सरकार बनेगी। सपा की सरकार बनते ही बुलडोजर का रुख गोरखपुर की तरफ मोड़ा जाएगा। अब दोस्तों, akhilesh yadav गोरखपुर की तरफ बुलडोजर मोड़ने की बात करें और उसकी चर्चाएं पूरे प्रदेश में ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? गोरखपुर से ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आते हैं, गोरखपुर से ही विधायक हैं। ऐसे में akhilesh yadav के इस बयान के लोग कई मायने निकाल रहे हैं। इसके बाद दोस्तों योगी आदित्यनाथ की तरफ से भी इस पर प्रतिक्रिया सामने आ गई। अब akhilesh yadav के इस बयान पर क्या कहा गया सीएम की तरफ से, वो भी सुनिए।
बुलडोजर पे हर एक व्यक्ति के हाथ नहीं फिट हो सकते। इसके लिए दिल और दिमाग दोनों चाहिए, दिल और दिमाग दोनों चाहिए। बुलडोजर जैसी क्षमता और दृढ़ प्रतिज्ञा जिसमें हो वही बुलडोजर चला सकता है।
दोस्तों, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा, बुलडोजर चलाने के लिए दिल और दिमाग दोनों चाहिए, उस पर सबका हाथ सेट नहीं हो सकता है। बुलडोजर जैसी क्षमता और दृढ़ प्रतिज्ञा जिसमें हो वही बुलडोजर चला सकता है। दंगाइयों के सामने नाक रगड़ने वाले लोग बुलडोजर के सामने वैसे ही पस्त हो जाएंगे। जरा सुनिए योगी आदित्यनाथ का बयान।
बुलडोजर पे हर एक व्यक्ति के हाथ नहीं फिट हो सकते। इसके लिए दिल और दिमाग दोनों चाहिए, दिल और दिमाग दोनों चाहिए। बुलडोजर जैसी क्षमता और दृढ़ प्रतिज्ञा जिसमें हो वही बुलडोजर चला सकता है। दंगाइयों के सामने नाक रगड़ने वाले लोग बुलडोजर के सामने वैसे पस्त हो जाएंगे।
बुलडोजर को लेकर पूरे प्रदेश में राजनीति गर्माती हुई दिखाई दे रही है। मुख्यमंत्री और akhilesh yadav के बीच हॉट टॉक देखने को मिल रही है। एक दूसरे के ऊपर एक से एक तीखे वार किए जा रहे हैं। इसके बाद akhilesh yadav भी रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। akhilesh yadav एक बार फिर मीडिया के सामने आते हैं और बुलडोजर को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर जमकर बरसते हैं। akhilesh yadav ने कहा, दोस्तों बुलडोजर में दिमाग नहीं होता है, स्टीयरिंग होती है उसमें। uttar pradesh की जनता या दिल्ली वाले कब किसका स्टीयरिंग बदल दें नहीं पता। जरा सुनिए akhilesh yadav का बयान।
बुलडोजर में दिमाग नहीं होता है, स्टीयरिंग होता है उसमें। स्टीयरिंग, स्टीयरिंग से चलता है बुलडोजर। uttar pradesh की जनता कब किसका स्टीयरिंग बदल दे या दिल्ली वाले कब किसका स्टीयरिंग बदल दें।
सुना दोस्तों आपने, akhilesh yadav बुलडोजर और दिमाग को लेकर अपनी बात रख रहे थे। दोस्तों कहानी यहीं खत्म नहीं होती। akhilesh yadav ने एक बार फिर बुलडोजर को लेकर सरकार और योगी आदित्यनाथ को घेरने की पूरी कोशिश की और इस बार सीधा प्रहार किया सीएम योगी आदित्यनाथ पर। दोस्तों इस बार akhilesh yadav ने सहारा लिया अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स का। akhilesh yadav ने ट्वीट किया और लिखा, अगर आप और आपका बुलडोजर इतना ही सफल है तो अलग पार्टी बनाकर बुलडोजर चुनाव चिन्ह लेकर चुनाव लड़ जाइए, आपका भ्रम भी टूट जाएगा और घमंड भी। वैसे भी आपके जो हालात हैं उसमें आप भाजपा में होते हुए भी नहीं के बराबर ही हैं। अलग पार्टी तो आपको आज नहीं तो कल बनानी ही पड़ेगी। इस ट्वीट में दोस्तों akhilesh yadav ने बहुत बड़ी बात बोल दी। जाहिर है बीजेपी के अंदर जो कलह की खबरें आती रहती हैं, akhilesh yadav ने उसको ध्यान में रखते हुए निशाना साधा है। देखना होगा कि अब आगे आने वाले वक्त में ये बहस कहां जाकर रुकती है। बहुत शुक्रिया दोस्तों।